अस्सलाम वालेकुम, welcome back to the channel. उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और हम भी बिल्कुल ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और ये कल शाम का टाइम था और मैं बना रही थी आलू और Chicken वाले Parathay। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ना आलू काट के रख लेंगे। ये दो किलो आलू थे और थोड़ा सा मेरे पास ना Chicken पड़ा था, कुछ बोनलेस था, कुछ दूसरा बीच में बोनलेस साथ था, तो वो मैंने इसमें ऐड कर दिया। अच्छा, इससे ना फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। मैंने दोनों चीज़ें जब इकट्ठी बॉयल आप करते हैं ना तो समझ लें कि स्टॉक उसका निकल आता है Chicken का, और साथ में आलू भी इसमें बॉयल होते हैं तो बहुत अच्छा फ्लेवर उसका फिर बनता है। तो यहाँ पे मैं अपने वो रख के किचन में आ गई थी आलू, और यहाँ पे मैं अपनी बेटी की कटिंग कर रही थी। उसने कहा था कि मेरे ना शोल्डर तक कट कर दो, तो मैंने कहा चलो मैं कर देती हूँ, आपको भी साथ साथ दिखाती हूँ। तो मैं इनके ना कटिंग जो थी वो मैं खुद ही करती हूँ घर पे, और अक्सर ही जो भी इन्होंने वीडियो देखते हैं ना शॉर्ट्स में अगर यूट्यूब पे, तो कहें कि इस तरीके से कटिंग हमें आप कर दें, तो मैं वैसे देख के ना कर लेती होती हूँ। तो आगे भी इस बच्चे की करूँगी ना तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और यहाँ पर जी उसकी कटिंग करके मैं किचन में वापस आ गई थी और बनाने लगी हूँ मैं, मैं आटा गूंदने लगी थी। और आटे में ना मैंने दो आटे मिक्स किए, एक तो गंदम का जो नॉर्मल आटा होता है ना वो है, और एक जो है ना वाइट आटा मैंने इसमें शामिल किया था ताकि ना थोड़ा क्रिस्पी सा बने। बच्चों को ना है कि भी वाइट आटे की रोटी ज़्यादा अच्छी लगती है और हस्बैंड को गंदम की। तो थोड़ा सा नमक डाला और आटा गूंद लिया। और यहाँ पे जनाब मैंने हड्डियाँ वगैरह देखें बीच में से निकाल ली थी। तो Chicken भी हमारा बॉयल हो गया और आलू भी, इनको अच्छे से मैश कर लेते हैं। मैश करने के बाद मैशर मैंने ना करते करते ना टूट गया, तो वो मैंने आपको दिखाया नहीं, फिर मैंने डोई के साथ दिखा लिया, मैं कहा चलो करना था। तो यहाँ पे जिस स्पाइसेस ऐड किया जिसमें नमक, कुटी हुई लाल मिर्च है और साथ में है खुश्क धनिया, ज़ीरा, अजवाइन और अनारदाना अगर आप शामिल करना चाहें तो कर सकते हैं। थोड़ी सी हल्दी थी और ये सब चीज़ें मैंने ऐड की। और साथ में ना मैंने इसमें ड्राई जो सा धनिया मैंने आपको दिखाया था वो इसमें ऐड कर दिया, क्योंकि धनिया मिल नहीं था रहा। तो ये वैसे बड़ा अच्छा काम होता है कि अगर ड्राई आपने रखा हुआ हो ना धनिया और पुदीना वगैरह, तो वो आपकी काफ़ी चीज़ों के काम आ जाता है। रायता वगैरह बनाना हो या किसी खाने में डालना हो तो ईजी हो जाता है। तो पीछे आपने बच्चे देखे आके पहले बैठ के हुए थे कि अभी Parathay कितनी देर में बनेंगे, हमने गरम गरम खाने, क्योंकि बाहर बारिश हो रही थी और बारिश का यही आप कह तो रहे हैं कि ये पूरा वीक जो है ना बारिश होती रहेगी। तो मैं कहा चलो फिर बारिश का लुत्फ़ उठाते हैं गर्मा गर्म पराठों के साथ, लुत्फ़ ही बड़ा मुँह में तो यहाँ पे जी मैंने दो नॉर्मल साइज़ के पेड़े बनाए, एक को मैंने बेल लिया, बेलने के बाद इसके ऊपर घी लगाया, उसके ऊपर मैंने डस्ट कर दिया है खुश्क आटे को, ठीक है। अब जैसे हम पराठा बनाते हैं ना वैसे ही मैंने बारीक बारीक बिल्कुल उसको ना इसके वो बनाई है लेयर्स, तो इस तरह से पराठा सा बना लूँगी। और ये दोनों Parathay बनाने के बाद दोबारा हल्का हल्का बेला, एक पैटी बनाई, तो पैटी बना के ना आलू की तो इसके ऊपर रख दी है। अच्छा, अब ये ऊपर दूसरी मैंने एक लेयर रखी है और साइडों से हम इसको बंद करेंगे और इसको बेलेंगे। अच्छा, आप मैंने जो उनसे ये बनाई है ना फीलिंग आलू और Chicken वाली, आप चाहे तो इसके साथ पराठा बना सकते हैं, आप चाहे तो इसके साथ सैंडविचेस बना सकते हैं, आप चाहें तो ब्रेड के अंदर रोल जो सा होता है ना ब्रेड रोल, वो भी इसके साथ बना सकते हैं। समोसे वगैरह तो खैर आपको पता ही है कि वो बन सकते हैं। तो कोफ्ते भी इसके बड़े अच्छे बन जाते हैं Chicken और इसमें ब्रेड शामिल करें आप और कोफ्ते टाइप से बनाएं, साथ में ग्रेवी तैयार करके तो उसके अंदर आप रख दें, या बच्चों के लिए इवनिंग स्नैक्स भी इसके साथ बन सकते हैं। तो एक ही चीज़ के साथ ना आगे काफ़ी चीज़ें बन जाती हैं। तो यहाँ पे जी मैंने पराठा एक डाल दिया था ऊपर और इसके ऊपर ना मैं तिल लगाना और जो है वो कलौंजी ऊपर डस्ट कर दी थी मैंने और ना हाथ से ही दबा दी थी तो फ़ौरन ही लग गई थी। देखिए तवे के ऊपर मैंने किया हालांकि, लेकिन वैसे नॉर्मली मैं बेलते वक्त करती हूँ क्योंकि मैं भूल गई थी तो मैंने फिर तवे के ऊपर ही कर दिया। तो साथ ही मैंने रायता बना लेते जिसमें मैंने काली मिर्चें और नमक डाला और सिंपल सा रायता हो गया, क्योंकि ये Parathay जो से थे ना थोड़े स्पाइसी थे, हरी मिर्चें आजकल थोड़ी सी ज़रा तीखी आ रही हैं तो इस वजह से मैंने फिर ग्रीन नहीं बनाया रायता, नहीं तो फिर बच्चों को ज़्यादा मिर्चें लगनी थी। तो दूसरे Parathay के ऊपर मैंने लगा दिया। खैर ये पराठा मेरा था जो कि फट गया, मैंने आपको दिखाया कि मेरा देख क्या हुआ है। तो सब खाना खा खो के इधर उधर जा चुके थे, कोई मोबाइल पे लगा हुआ था, कोई वीडियो ये एलसीडी पे चला गया है देखने के लिए वीडियो वगैरह कोई, और कोई जो उनसे अपना होमवर्क कर रहा था। सब अपने अपने कामों पे लग गए और मैं अपने काम पे खाना जी किचन क्लीन किया। किचन क्लीन करने के बाद सारी चीज़ें मैंने समेटी और ये हमज़ा जो सा था ना ये अपनी रोटी लेके बैठा था और इसने सारी, मैंने आपको दिखाया ना कि इसने सब्जियां अंदर से प्याज प्याज भी निकाल देगा, हरी मिर्चें भी निकाल देगा और पीछे आलू और पराठा खाता है। तो यहाँ पे ये आया जी, कहता है स्कूल का टाइम नेक्स्ट डे हो गया था तो मुझे कहता है कि ना पराठा आलू वाला बना दे, मेरा इरादा था कि सैंडविच बना दूँ। तो ये इसने मुझे कटिंग किया कि जिस तरह पिज़्ज़े की कटिंग करते हैं ना, आपको नहीं पता कैसे करते हैं, मैं आपको करके दिखाता हूँ, ऐसे करते हैं। मैंने कहा ठीक है अब आपका हो गया। कहता हाँ। मैं कहा चलो अब मैं बाकी कटिंग कर देती हूँ। तो यहाँ पे जी बच्चे स्कूल चले गए। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़।